अगर आप अपाईज हो और आपको सीरियल किलर से बदला लेना है तो आप क्या करोगे इसी एक इंटरस्टिंग कंसेप के साथ आज की मूवी आती है आज में करने वाला हूँ दफाइव ये 2013 की कोरियन मूवी है ये एक रिवेंच थिलर है तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारा मैन कैरेकटर अना हमें दिख्टी है अना के जॉब पर होती है इना कर जॉब जू होता है इसमें वो ब्लोग्स किरा कर अलग-लग डिजैंस बना सकते है वो TV कंपनी के लिए ये सब करते है अब हमें एना के फैमिली दीख थिए इसमें इसी जब नेक्सिम में हमें एक आदमी स्टीट से जाता हो दिखता है वो एक सुमसान जगाता है यहाँ पर एक प्रोस्टिटूट होती है उसे उठा लेता है और अपने घर लेकर जाने वाला होता है घर जाने से पहले एक सूपर शॉप में आता है इसी सूपर शॉप में एना उस यह दोनों semi age की होती है और यह दोनों 18 school में पढ़ती है यह इसकी ही classment होती है यह सिर्फ 14 years की होती है जब daughter उसकी friend से पुछती है कि तुम यहाँ क्या कर रही हो तो वो कहती है कि उन्हें uncle के साथ मैं आई हुई हूँ जिस आदमे ने इस prostitute को उठाया था उसे अपने uncle बुला यह table पर पड़ी हुई होती है यह जो आदमी है यह actual में serial killer होता है इसने table पर उसे बांद दिया होता है और उसको वो काट रहा होता है निकस दिन सुबा एना की daughter का birthday होता है इसका cake लेने के लिए वो एक bakery में आते है एना की daughter को एक special cake चाहिए होता है पर उसे वो लेने नहीं देती है यह बहुत ही unhealthy होता है ऐसा उसे लगता है एना की daughter नाराथ होकर उस shop से बाहर आ जाती है स्टीट पर वो अपने glassman की uncle को देखती है उसके पास हो जाती है उससे कहती है कि मैंने तुमें कल देखा था एना कहा है इसके बारे में उसे बुचती है अब जो एक killer है इसे problem हो चुकी है जिस लड़की को उसने मारा है इसे ले जाते हुए एना की daughter ने देख लिया है यह situation उसे handle करनी होती है एना को कहता है कि वो तुमसे मिलना चाती है वो मेरे घर पर है क्या तुम उससे मिलने चलोगी अगर तुमें transport का problem होगा तुमें तुमें चोट दे सकता हू एना की daughter कहती है कि मुझे आज जरा लेट हो रहा है एना की mother भी वहाती है mother के पास फिर वो चली जाती है यह दोनों जब जा रहे होते है तो इनकी number plate यह serial killer देख लेता है रात में जब यह cake काटते है तो एना की daughter उनसे present मांगती है एना और उसके husband यह दोनों एक दूसरे train कर रहे होते हैं कि इन्होंने इसके लिए कुछ भी present नहीं लाया है एना फिर जब hall में जाती है तो उसे देखता है कि वहाँ एक design बनी हुई है एना ने box की trick की होती है यह trick जब खतम हो जाती है तो इसके last में एक अच्छा सा mobile होता है यह देखकर एना की daughter बहुत ही खुश किया होता है यह देखकर उसे हसी आ जाती है पर एना यह सब देख लीती है एना बहुत ही जादा घुसा हो जाती है क्योंकि अपने husband को उसे smoke नहीं करना देना होता एना घुस्से में ही shower में चली जाती है उसे कुछ आवाज है सुनाए देती है जब बहार आती है और पानी पीती है तब killer उसके पीछे खड़ा होता है यह hall में देखती है तो उसका husband और उसकी daughter तोनों खायल पड़े हुए है यह killer फिर उसको भी जखमी कर देता है यह alarm बजाने की कोशिश कर दी है पर यह करनी पाती इसके बाद एना हमें directly hospital में दिखाई गई है एना का blood dive RHO होता है डॉक्टर जब यह देखता है तो कहता है कि बहुत ही कम लोगों का होता है यानि कि जो blood एना को लगने वाला है वो भी कम ही available होता है डॉक्टर जो होता है इसका अलग agenda इसके बिच होता है एक्चुल में डॉक्टर की बेटी भी इसी hospital में एड्मी होई होती है इसके बेटी के chances बहुत ही कम है रात में फिर एक injection लेकर एना के रूम में आता है एना unconscious ही होती है पर उसे सब याद आता रहता है killer उसके डॉक्टर उसके husband को मार रहा था यह सब वो देख रही होती है डॉक्टर उसके पास आकर कहता है कि बहुत ही sorry हूँ मुझे यह नहीं करना चाहिए पर मेरे पास कोई option ही नहीं है एना अगर मर जाती है तो उसके organ इसकी daughter को मिल सकते है यह injection उसे देने ही वाला होता है तब ही एना उसका हाथ पकड़ लेती है यह फिर से होश में आ जाती है एना की जीने की चाहत यह बहुत ही जादा होती है क्योंकि अब उसे बदला लेना ह इस serial killer से अब next scene में हमें दिखता है कि दो साल गुजर चुके है अना विलचेर पर है क्योंकि वो चल नहीं सकती है उसकी help करने के लिए hijing नाम की उसकी एक friend है यह दोनों एक bakery में होते है यहाँ आना फिर से वही cake देखती है जो उसकी daughter को चाहिए था यह cake को वो buy कर लेती है हाईचन जो character है यह बहुत ही cheerful है बेकरी के shop owner को कहती है कि आप आईजे इसके लिए कुछ discount मिल जाएगा बेकरी के shop owner को बहुत ही बुरा हो महसुस करा दिये और वहां से alcohol वो ले लेती है यह free में लेती है इसके लिए इसे पहुत ही जादा खुशी होती है एना जब पहार आ नहीं होता हाईजेन और अना फिर में पुलिस टेशन में दिखते है पुलिसे से कहती है कि तुम एसा नहीं कर सकती है बहुत जारा complaints आना क्या आते है यह हमेशा वो करती रहती है पुलिस कहती कि हम तुम्हारे daughter के killer को ढूंड लेंगे अना और हाईजेन को पुलिस जो भी बता रही होती है यह हमेशा से पता होता है एक ही बात हो हमेशा कहती है तो यह उनके पीछे बोलती है इनको पुलिस पर अब थोड़ा सा भी विश्वास नहीं होता आना अपने घर आती है उसे हाईजेन का साथ नहीं चाहिए होता पर हाईजेन भी उसके पीछे पीछे उस अब हमें दिखता है कि एना रात में एक लाइटर ढूंड रही है, जो सिरियल किलर था, उसने उसके हजबन का लाइटर ले लिया था, अगर वो इंटरनेट पर ये सेल कर रहा होगा, तो इस लाइटर को ढूंड रही होती है, ये एक लिमिटर एडिशन का लाइटर होता है, तो इसके पास ये सब होती है, जब रात में एक बायर से वो बात करने लग जाती है, तो उस लाइटर के बारे में भुछती है, वो बुछती है कि क्या उस पर कुछ कारविंग सवगिए जगरा है, वो गहता है कि हाँ, उस फर don't smoke dad, ये लिखा हुआ है, ये आप जोकरन ना वो कुछ पैसे गुंडों को देती है और वो गन बाय करना जाती है यह अकेली है और विल्चेर पर है इसलिए गुंडे वापस आते है इसे मारते है और उनकी गन भी वापस ले लेते है एना इसके लिए कुछ भी कर नहीं पाती है रात में हाईजिन फिर से एना के पास आती ह जो कि एक उन्होंने बाय किया था अब वो इसे लाइट करते है हाईजिन फिर एना को समझाती है या जो मैं प्रेयर करती हूँ या सिर्फ मेरे लिए करती हूँ हाईजिन को बेस कैंसर था उसका पदी जो था इसे छोड़ कर चला गया था यह बहुत ही पैन में है और इसे जीने के लिए सिर्फ तीन महीने है यह कहती है कि प्रेयर करने से मुझे बहुत अच्छा लगता है वो एना को भी कहती है कि अभी भी तुमारे पास बहुत साइज चीजे है जिसके लिए तुम ग्रेटफूल हो सकती हो तुमारे औरगन से तुमारे बॉड़ी है यह हेल्दी है तुम पैरलाइस्ट हो पर इससे जादो कुछ फरक नहीं बढ़ता तुम गॉड को इन सब चीजों के लिए अभी भी थैंक्फूल हो सकती हो एना फिर इंटरनेट पर औरगन डोनेशन के बारे में साच करती है एक सूबा जिस डॉक्टर ने उसे मारने के कोशिश की है उसे वो बुलवाती है उससे कहती कि मुझे लिस्ट चाहिए जिन लोगों को औरगन चाहिए इन सब लोगों की मुझे लिस्ट चाहिए वो कहती क इस निगे पाच लोग चाहिए, इसमें पहला जो है, ये किसी के भे घर में घुश सकता है, और चीजे बना सकता है, ऐसा कोई चाहिए, दूसरा है किसी को भी मार सकता है, पूलीस का बैगरण जिसका होगा, वैसा है अगात में चाहिए, एक डॉक्टर उसे चाहिए, और ये होती है इसलिए इस movie का नाम The Five है डॉक्टर से पुछता है कि इसके बदले में मुझे क्या मिलेगा यह खेती है तुमारे डॉक्टर को औरगन शाहिए यह उसे life दे सकती हो यानि यह आना अपने आपको मार देगी और यह उसके और निकाल कर अपने बेटी को लगा सकता है यह इस पहला जो है पुलिस के बैगराउड वाला है इसकी wife बीमार होती है और उसे ओरगन लगने वाला होता है उसकी wife यह जो हला थे इसके लिए उसको ही वो ब्लेम करती है यह उसका हमेशा खयाल रखता है next character जो है यह गैंग के लिए काम करती है यह एक hacker होती है इसकी mother के operation के इसे औरगन लगने वाला होता है इसके बात जो होता है जो breaking कर सकता है इसे अपने लिए औरगन चाहिए होता है जब एना इन सब लोग के पास जाती है और इन्हें समझाने के कोशिश करती है पर इस पर कोई भी believe नहीं करता एना फिर doctor को call लगाती है उसे कहती है अगर तुम्हें लगता है कि हमारा operation successful रहना चाहिए तो तुम्हें भी इस पर cooperation करना पड़ेगा जो सब लोग है इन्हें डॉक्टर भुलवाता है इन्हें सब को जो समझाता है यह जो deal है यह करने के लिए अब डॉक्टर बता रहा है तो यह मान जाते है हैकर को एना फिर IP address दे दीती है हैकर को अपने boss से यह सब करने के लिए help चाहिए होती है यह जब उसके boss के पास जाती है तो उसका boss उससे demand करता है उसे इससे intimate होना होता है हैकर के पास कोई option नहीं होता तो इसके लिए हो मान जाती है अब जब आवर मेंट का address मिल चुका है तो वहाँ breaking करने के लिए तो इससे खोल सकता है इस आदमी को भेज देती है इसका नाम glass आय होता है यह जब घर के अंदर गुश जाता है तो उससे lighter मिल जाता है कुछ questions का answer नहीं किया तो उससे मार देगी यह फिर उसे कहता है कि मैं taxi driver हूँ यह जो lighter था एक client का घिर गया था इस client का location वेगरा सब कुछ बता देता है जिस shop से एक killer आया था इस shop का नाम भी उससे बता देता है एना फिर इससे छोड़ देती है एना सब को कहती है कि जिस आदमी को तुमने ढूंडा है एक गलत है इने और भी अब काम करना पड़ेगा यह इससे खुश नहीं होती है टेहो डॉक्टर के पास जाता है उसे जब situation हुए यह सब समझाता है टेहो डॉक्टर से कहता है कि मैं ही directly एना के पास जा सकता हूँ उसे मार कर अब उसका ओर्गन निकाल सकते है इसके लिए डॉक्टर भी मान जाता है यह करने के लिए एना के घर पर जब टेहो आता है तो वहाँ हाइजिन होती है यह वहाँ करने बाता जब हाइजिन वहाँ से चली जाती है तब taxi आ जाती है उसका जो chance होता है वो चला जाता है एना को hacker call लगाती है उसे हो मिलनी के लिए बुलाती है एना जब वहाँ जाती है तो hacker का boss भी उसके साथ होता है hacker अपने boss की help लेकर एना के organs निकालने वाले होती है इसका boss जो होता है यह बहुत ही घटिया होता है इसका अलगी plan होता है यह इन दोनों के organs सेल करने वाला होता है यह दोनों फिर रेजिस्ट करती है पर टेहो वहाँ आ जाता है इन दोनों को वो बचा लेता है अगर मुझे फिर से तुमने मानने के कोशिश की है, तो में ले लूँगी। वो फिर उन्हें उसके पुराने घर पर लेकर आती है। इस सिरियल गिलर ने कैसे उसके हजबन और उसके डॉटर को मारा है, यह सब उन्हें कहती है। इन सब को बहुत ही बुरा लगता है, और इसे पुरी तरीके से मदद करने के लिए वो रेडी हो जाते है। ड्राइवर ने एना को, सिरियल गिलर को उसने कहा चोड़ा था, इसका पता दे दिया था। जिस शॉप में हो गया था, इसे वो भी मालूम है। हैकर की मदद से वहाँ से वो customer base निकाल लेती है, हर number पर वो call करती है, इसमें से एक number हैकर का होता है, जब उसे call करती है, तो उसका आवाज पहचान लेती है। इसके बाद next scene में हमें serial killer दिखता है एक और दूसरी लड़की को उसने अपने घर पर लाया होता है इस लड़की को पता जल जाता है ये कुछ गलत उसके साथ करने वाला है वो हाँ से भागने कोशिश करती है ये इसे पकड लेता है इसे वो मार देता है जिस लड़कियों को मारता है इन्हें वो छोटी सी डॉल में करणवर्ट कर देता है येने कहता है कि अब तुम फिर से बॉन होगी और बहुती ब्यूटिफुल बन जाओगी ये अपने आपको आर्टिस समझता है लास आय और एन्हा दोनों सीरिख इल क्लर के घर के बाहर फिर बैट जाते है ये गाड़ी में होते हैं और एक किलर बाहर निकलता है लास आय उसे बुझता है कि क्या यही है यह कहती है कि मुझे ठीक से उसे देखना पड़ेगा किलर नोटिस करता है कि सचपी से अस वियाय का लिया आए ये खिड़की से अंदर जाकता है अना अब इसे अच्छी तरह कैसे देख लेती है और इसे पैचान लेती है ये जो कारकी गलास्स होती है इस वर फिल्म चड़ाई होती है वो अंदर देख नहीं पाता पीछे से वो देखने कोशिश करता है पर ये दोनों जूख जाते है जब एक किलर चला जाता है तो क्लास आये अना को घर में गुषने के लिए मदद करता है जब एक घर में जाती है तो बहुत सारी डॉल्स देखती है यानि कि बहुत सारी डड़कियों को उसने मार दिया है वो अपनी डॉडर का फोन और उसका नेकलेस ये सब चीज़े देखती है जो किलर होता है उसकी कुछ चीज़े घर पर रह जाती है थोड़ी दर में फेर से घर में वापस आता है और एना वह होती है ये जब सब चीज़े देखता है तो इससे लगता है कि हाँ कुछ कड़ बड़े वो सब चान ले लग चाता है ये पर डोड़ पर नौक आ जाती है ये नौक ग्लास आय की होती है ये से कहता है कि स्पेशल आफ़र है अगर मैगजिन ले लोगे तो में कुछ पेशल चीज़े हम दे सकते है इना जब ग्लास आय के साथ गाड़े में बटे हुए होती है तो कहती हमें वापस जाना चाहिए उसकी बेटी का नहीं केले सुआ है ये उससे कहती है लास आय कहता है कि ये बहुत देंजरेस है हमें नहीं कर सकते है हमारी जो डील हुई थी इसके बारे में तुम सोचो अना भी गही थी कि ठीक है तुम ऑपरेशन के लिए रिडी रहो अना फिर अपने फ्रेंड हाईजिन से मिलने जाती है हाईजिन हमेशा अपने घर पर उसे डिनर के लिए बुलाती है पर अना कभी भी उसके घर ने जाती तो अब वो मरने वाली है तो इससे पहले वो हाईजिन के घर जाकर खाना खाना चाती है जब ये खाना खा रहते है तो हाईजिन को पता चल जाता है कुछ न कुछ तो गडबड यहाँ है वो एना को बोलती है कि जो revenge होता है एक करने से पहले बहुत ही sweet लगता है पर जब तुम revenge ले लेते हो तो पूरी life तक तुम्हें हंड करता रहता है तुम मरने के बाद फिर hell में चली जाती हो एना कहती है कि वेसे भी मेरी life hell ही है जो मैं महसूस कर रही हूँ कि कुछ hell से कम नहीं है Nixon में हमें serial killer एक art gallery में दिखता है यह एक dolls का बड़ा artist होता है इस पर डेहो नज़र रख रहा होता है रात में class high को बुरा लगता है कि एना की daughter का necklace उसे मिलना चाहिए वो फिर फिर से killer के घर पर आ जाता है killer के घर पर CCTV कैमेराज होते है और killer ही हमेशा अपने mobile से देख सकता है killer ने notice कर लेता है और वहाँ से चला जाता है डेहो उस पर नज़र रहाता है पर अपना जो coat होता है यह दूसरे को पहना देता है यहने कि डेहो को लगता है कि यह killer अभी भी वही है killer फिर घर पर आता है और glass eye उसको मारता है उसे वो बान देता है और उसकी सब चीज़े देखता है इसके pocket में इसे वो necklace मिलता है killer उसे पुछता है कि यह necklace किस के लिए है यह कहता है कि मेरे daughter के लिए है जब glass eye की family photo देखता है तो इस family में उसकी daughter नहीं होती इसे फिर शक जाता है और भी जब यह जानता है तो killer को उसके घर का address लिखा हुआ मिलता है अब इसे शख जाता है कि कोई उसे मारना जाता है glass eye का वो murder कर देता है जिस कागर्स पर address लिखा हुआ था वो prescription letter का था जो एक killer है जहाँ भी वो murder करता है वहाँ से बहुत सारी चीज़े लिख राता है यह चीज़े उसने एक जगा पर रखी हुए होती है इस जगा पर वो जाता है इन सब चीज़ों में एक letter pad ढूणता है यह letter pad यह paper और एक letter pad match कर जाता है इससे अब पता चल जाता है दो साल पहले इसने जिसका murder किया था उसका ही letter pad है यह फिर एना का पता निकालने लग जाता है उसके hospital से यह उसका पता निकाल भी लेता है उसका phone number भी सी मिल जाता है यह एना को call लगाता है पर कुछ भी नहीं बोलता देहो को पता चलता है कि जो killer है वहाँ था ही नहीं देहो glass eye को call करता है उसका phone नहीं लग रहा वो फिर एना के पास आता है उससे कहता है कि killer को तुमारे बारे में पता चल चुका है अब हम उसे हंड नहीं कर रहे तो वो हमें हंड कर रहा है तुम्हें एक safe जगा पर चला जाना चाहिए वो कभी भी तुमारे घर में आ सकता है एना जो होती है उसका address उसने गलत दिया होता है एक्च्छल में हाईजिन जा रहती है वही का address उसने दिया होता है यह किलर फिर हाईजिन के बास आ जाता है हाईजिन को धमकाता है एना के address पुछता है पर हाईजिन की family को भी इस किलर ने मारा था अब वो इससे कुछ भी information नहीं देने वाली तो किलर उसको भी मार कर चला जाता है डॉक्टर, हैकर, डेन हो और एना यह सब अब meeting कर रहे है एना हैकर से बुछती है कि मुझे सिर्फ उसका नई location दे दो बाकि जो सब होगा वो मैं देख लूँगे अब तुम लोगों को इसमें involved नहीं होना चाहिए लासाय मर गया है तो यह बहुत ही dangerous है किलर का phone मनोता है तो हैकर उसे help नहीं कर सकते अब हमें डेव अपनी wife से मिलता हो दिखता है डॉक्टर अपनी daughter से और हैकर अपनी mother से इनको अपने चाहने वालों के लिए बहुत ही बुरा लग रहा होता है नेकसिन में हमें एना क्रिमेटोरियम में आई हुई दिखती है किलर उसे track करता हुआ वहाँ आ जाता है यह उसे बाहर निकालता है उसे कहता है कि मुझे याद है कि किस तरह से मैं तुमारे husband और तुमारे daughter को मार दिया था उसे बाहर एक staircase के पास लेकर आता है वहाँ उसे धकल देता है वहाँ डेहो भी आ जाता है डेहो एना को protect करने के लिए उसका पीछा ही कर रहाता है तो वहाँ वह आ जाता है एना को बचा लेता है और killer का पीछा करने लग जाता है यह बहुत दूर तक उसका पीछा करता है इन दोनों में fight होती है और Deho उसे बेहोश कर देता है इस killer को फिर वो एक जगा पर लिगर आते है डॉक्टर और Anna एकसाद होते है तो ये news Deho उसे बदा देता है Deho जाए वहाँ आने के लिए बोलता है इस घर में आने के बाद Deho जब अपनी wounds देख रहा होता है तो वहाँ killer उठ जाता है इसे वो बेहोश कर देता है जिस table पर killer को एक machine से वो मारने वाले थे उसे table पर अब वो Deho को बान देता है machine on कर देता है और Anna को call लगाता है Anna फिर killer की घर पर पहुँच जाती है उसकी जो सब डॉल से गिरा है इसे तेहसनेस करने लग जाती है इसका वीडियो बना कर killer को भेज देती है वो कहती ही कि इसे जाने तो वनना तुम्हारे जो सब डॉल से इन सब को मैं तबाह कर दूँगे ये killer फिर डेहो को छोड़ देता है उसे घर आने लग जाता है ये जब घर पर आता है तो Anna ने बहुत सारे बूबी ट्राप्स वहाँ बीचाई होते है एक दोरी पर इसका पेर पर जाता है तो एक arrow भी से लग जाता है जब एक killer अंदर आता है तो एक heavy चीज उस पर वो गिरा देती है यहाँ hacker और Anna दोनों होते है इनको लगता है बेहोस हो चुका है hacker उसके पास जाती है तो उसका पेर वो पकड़ लेता है उसे बहुत ही जखमी हो कर देता है hacker को छोड़ दे तो Anna फिर से उसकी डॉल फोड़ने लग जाती है killer को बहुत ही pain मेंसुस होता है उसके पास जाता है केता है कि अब तुमारा खत्तम हो चुका है Anna कहती है कि तुम नक में सडोगे killer उसे मारी दिने वाला होता है डेहो वहाँ पोच जाता है इन दोनों बहुत fight होती है और यह दोनों बहुत ही जखमी हो जाते है यह दोनों unconscious होते है पर इसमें से killer उठ जाता है वो एना के पास आता है एना के पास एक lighter होता है जो killer है इसने एक बड़ी से doll बनाई होती है और अपना जो art है इसके लिए बहुत ही proud होता है इस doll को एना ने और पेटर में गिला कर दिया होता है यह lighter जलाती है और fake दिती है यह जो doll है जलने जाती है killer को रोना आने लग जाता है वो वही foot foot कर रोने लग जाता है जब इसकी doll मिट जाती है तो वो एना से कहता है कि मैं तुम्हें कभी भी फरगियों नहीं करूँगा एना को मानने के लिए उसके पास आ रहा होता है पर यह जो doll है इसमें spikes होते है एना ने इस तरह से इस doll को setup किया होता है कि इसकी sting तूट जाती है और यह जो spikes थे यह killer में गुश जाते है killer यही मर जाता है यह मर गया है पर एना को अभी भी उसका जो pain है यह नम नहीं हुआ ह वो कहती है कि इस तरह से इतना easy तुम कैसे मर सकते हो यह रोने लग जाती है डॉक्टर फिर वहा आता है उसके पास एक injection होता है जिससे उसे मारने वाला होता है hacker और डेहो यह दोनों उससे कहती है कि अब इसे मत मारो अगर हमारी family को बता चला कि उन्हें organ किस तरह से मिले है तुने अच्छा ने लगेगा डॉक्टर अब मानने नहीं वाला होता है वो injection लेता है आयना के पास आता है उसे पूछता है उसे कहता है कि तुम समझ सकती हो कि मैं क्यों कर रहा हूँ आयना बोलती है कि मैं समझ सकती हो मैं भी एक मदर थी मुझे पता है कि तुम क्या महसू मिलना चाहिए था वो नहीं मिला है और अपने family की बिना वो नहीं रह सकती है तो इसलिए अपने आपको मार देती है अब end credit सुरोल होते है और हमें पता चलता है यह doctor की बेटी अब healthy हो चुकी है hacker की mother भी जिन्दा है और जो day होता उसकी wife भी अब सही है इसकी wife अप pregnant है और दोनों अब बहुत ही खुश है यही movie खतम हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आता रहे तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब कर दीजे यानि कि आपको सब movies मिलती रहे बेल नोटफिशन आइकोन में दबाना मत भूलिए यानि कि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें हम वेसे मिलेंगे एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और आप अपने आपका ख्याल रखिये